तो चलिए आज किस वीडियो में समझ लेते हैं कि अभी फिलाल में JKSSB एस्पिरेंट्स की डिमांड क्या है और वो आप में से मैक्सिमम नंबर आफ स्टुइट्स की डिमांड है और साथ चाहत पॉजिटिव अपडेट क्या है दोनुई चीज़े आज किस वीडियो में डिस बता होगा कि फॉछ एंप कभ से लगना स्टार्ट हो रहे हैं एक्जाम के टेन्टिव डेर्ट या मन्त कौन सरा है एक प्रॉपर ईकिलेंडर होना चाहिए सिट्वरें उसके ककॉड exchanges स्टर्ट होना सभी और फास्ट्र्यकर टीमेंट होना चाहिए चैसे हाली में सूपर व पहले डिमांड तो यह है कि रिक्रूटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट होना चाहिए काफ़े समय से बच्चे जो है वेट कर रहे हैं जो एक्जाम हो भी रहे हैं वह ऐसी विकेंशिस के हो रहे हैं जो दो साल तीन साल पहले अड़डाइज करे गई थी maximum number of 90% तो वही एक्जाम हो रहे हैं फ्रेश वेकेंशि आ ही नहीं रही है तो रिक्रूटमेंट की डिमांड करे जा रहे हैं जो आप मेंसे maximum number of students की डिमांड है दूसरी डिमांड क्या करे जा रही है एज रिलेक्सेशन की अगर हम भात करेंगे जो अनुली वेकेंशिस हैं उसम जेकेशन की डिमांड कर रहे हैं क्योंकि जनरली एज लिमिट होती है यांपर अगर कॉंस्टेबल की बात करेंगे कहते हैं कि 18 से लेके 28 तक होते हैं अब जनरल क्याटिगरी को बिलॉंग करते हो लेकिन यहाँ पर देखा जा जैकेशन की डिक्रूटमेंट हुई थी अगर सिर्फ बॉर्डर बैटालियन थी जब बॉर्डर के कुछ एक किलोमेटर का डिस्टन्स कवर कर रहा था वहां तक बचे ही अप्लाई कर सकते थे जो प्रॉपर रिक्रूटमेंट इस पर जिम्मो कश्मिर के बचे अप्लाई कर सकते हैं वह 12-16-17 मैंच उसके बाद अभी तक होनी ही चाहिए कुछ बची 30 तक की बेडिमांड कर रहे हैं क्योंकि उनको कहना है कि हम 30 कि हो चुके 29 कि हो चुके 30 तक एज लिमिट होने चाहिए लेकिन मैंदा तो मानना कि अभी फिलाल जो एज लिमिट इस बार मिलनी चाहिए वह 18 से लेके 32 यर्स तक ही मिलनी चाहिए ज उसको कंप्लीट करने में लगबग तीन साल का टाइम लग गया है और यह प्रोसेस जो रिक्रिट्मेंट आपने काफी समय के बाद आई थी तो यहां पर भी एस्पिरेंट्स डिमांड कर रहे हैं तो दोनों जगा एज रिलेक्सेशन की यहां पर डिमांड करी जा रही है औ अब पॉजिटिव क्या है वो भी समझ लेते हैं पॉजिटिव बात है देखो सबसे पहले तो आपको यह समझना होगी जेकेससबी की बात करें जेकेससबी का काम है अगर उनके पास एलडिजमेंट आ जाएंग उनको रैफरों के वेकैंसी तो उनने एलडिजमेंट निकाल आपके लिए जो वेकैंसी से वो आना स्टार्ट हो जाएंगी पूरी उमिद यह करी जा रही है तो ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं रहा है कि आप बोलोगे में ज़्यादा डिलेज ज़दा वेट करना पड़ेगा अब बहुत ज़दा वेट आपको करने की ज़रू अ बड़े की डिवर्पेंट प्रोसेस जो वो स्टार्ट होने जा रहा है दूसरा एज रिलेक्सेशन की बात करेंगे यहां पर छोटा सा पॉजिटिव अपडेट यह कि एलजी मनौत से नहीं तक बात पहुंची है और वो इस पर सोच विचार कर रहे हैं अभी फाइनली वो क्या लेकर रहेंगे वो उन पर डिपेंट रहने व मैं बढ़ अब हां ऑफ हां एक उमीद करे जारहे की हां यहां पर एज रिलेक्सेशन मिल सकते हैं बड़ कितने मिल सकती है वह नहीं कहेंगे अभी उमीद है कि इस बार रिलेक्सेशन फिर से मिलने जा रही है तरë छोटे वेटरनी फेरमेसिस्ट की सेलेक्शिन लेस्ट आ गई साथ अभी हाली में जो टाइपिंग टैस्ट या सैनु टैस्ट वगएरा होने वाले उसके अड्मेट कारे का नोटिस आ चुका है तो प्रॉपर वेव में काम चलता जा रहा है इसी वेव में आगे बी चलता रहेगा तो आपको त्यारी के आप यह मत सोचे कि जब वकेंसी फॉर्म आएंगे उसके बद आपको जदा टाइम मिलने वाला है तो आपको आज से त्यारी करनी होगी अब आप मैसे मेक्सिमूम स्टूइट ऐसे तो जो कहते हैं कि फॉर्म लगेंगे तब भी तयारी करेंगे और जब आज आता है स्टाइटिंग दस से पंदर दिन पढ़ना है फिर उसके बाद क्या होता है कि अभी तो एक्जाम का पता ही नहीं जब पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो वह प्रोसेस ऐसे चलता रहता है तो आपके लिए एक और पॉस्टिव अपडेट यह करनी है ऐसे सी सीजल की विकेंसी आ चुकी है जहां पर अगर आप ग्रैजूइट लेवल के हो तो आप यहां पर अप्लाई कर सकते हो बैनिफिट क्या है एक तो देखो अप्लाई करने में 100 रुपीज पेमेंट करने के जुरूरत आपको नहीं बढ़ती है एज लिमिट 18 से लेके 28 भी है 18 से 30 भ होगा थोड़ा आपको जम्मो कुश्मी का पॉश्चन लग से पढ़ना पड़ेगा और जब आप इसका इन डेप्थ पढ़ते हैं तो इसका इन डेप्थ पढ़ना पढ़ता है तो उसमें जेक एस डेपर कवर हो जाएगा तो फिलन मोटिवेशन के तोब पर क्या आपको त 27 साल की उमर है हवलदार की पोस्ट के लिए प्राइब करना चाहते हो जर्नल वाले और एम्टे से लटा से लेकर 25 तक है आप डिरेक्ट लिए टेंथ बेस एक्जाम पे आप डरेट हवलदार लगने जा रहे हो तो अच्छी ऑपरिशनुरिटी है उसमें एक प्लस से लेक्शन के लिए जिसमें जर्नल अवेरनस रहेगा और इंग्ली रहेगा उसके त्यारी सही से करो मैनत करो क्योंकि जर्नल अवेरनस कितना इंपॉर्टन डोल प्ले कर तब को समझ आ रहा होगा तो आप लिए ऑपरिशनिटी है यह से की तरसे दो तरह के नोटिफिकेश आपको जल रहे हैं टेलीघ्राम पे टेलिघ्राम जैके लैटेस इंफो के नाम से comment section में लिन्क मिलेगा वांपे जाकर लेना और फिलाल अगर आपको जैके पी कॉंस्टिबल की तियारी करनी है इसका को भी हमारी application पे चल रहा है वाँ पे जाकर आप जाकर सक्ति हो फिलाल वीडियो को end करूँगा जो experience की demand थी और क्या positive है वो मैंने आपसे share करा मिलेंगा next video में किसी अब